ये शिवपुर ब्लॉक का मांझा दरिया बुर्ज का ये लोनियन पुरवा है। यहाँ के लोग कटान से इस कदर परेशान हैं कि लोगों के मकान, लोगों की झोपड़ियाँ, लोगों के खेत सब पानी में प्रवाहित हो गए हैं। मैं कैमरामैन से कहूँगा एक बार दिखा दें, ये घाघरा नदी है, लेकिन ये घाघरा नदी नहीं है। घाघरा नदी यहाँ से पाँच किलोमीटर दूरी से शुरुआत होती थी, लेकिन आज की स्थिति ये है कि ये पाँच किलोमीटर का एरिया पूरा घाघरा बन गया है। लोगों के खेत, उनके चकरोड, रास्ते, घर, मकान जो भी हैं सब इसी में प्रवाहित हो गए हैं। लोग यहाँ पर बेहाल हैं, परेशान हैं। हम सिलसिलेवार एक एक लोगों से बात करेंगे और जानेंगे कि जब मकान उनके कट गए हैं, उनके खेत सब जलमग्न हो गए हैं, तो किस तरह से अपनी ज़िंदगी वो जी रहे हैं। हम उनसे बात करेंगे, उनकी दुख, उनका तकलीफ आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। आप उठिए, क्या नाम है आपका?
सन्नू नाम है सर।
सन्नू जी, कटान जो हुई है, क्या आपका मकान भी उसमें कट गया है?
हाँ सर कट गया है वही पार।
कट गया है।
हाँ वो
तो ये बताइए कैसे फिर रहती हैं आप? क्या क्या था उस मकान में आपके?
अरे बहुत कुछ रहा सर गल्ला रहा है राशन रहा सब कट पिट गवा है। और जो सिलेंडर रहा सब चीज़ यानी रहा घर का सब कट गया। जो बचा पाए सर वही बचा है।
सब चला गया है।
सब चला गया।
तो ये बताइए क्या करते हैं पति आपके?
पति हमारे सर नहीं है।
पति नहीं है।
ना।
तो बच्चे हैं?
ये है बच्चा।
तो कैसे जिया रही हैं बच्चों को?
अरे सर मांग के ला लाए छन मिल जाते तो बना ले कहीं एक देवर है वही ला के दे दिए थे तो अभी दे दे तो खाई छन रही छन। और कहीं मांगे से मिल जाला है का करूँ।
तो ये सन्नो जी हैं, इनके साथ हमारी हमदर्दी है और इनके पति भी नहीं हैं, ख़त्म हो गए हैं। इनका जो मकान था वो भी पानी में चला गया है, उसमें अनाज गल्ले जो भी थे सब इसी जल में जलमग्न हो गया है। किसी तरीके से अपने बच्चे के साथ ये ज़िंदगी अपनी जी रही हैं। यहाँ पर कुछ और लोग मौजूद हैं, हम उनसे भी बात करेंगे। और तो कैसे ज़िंदगी आप लोग जी रहे हैं?
जैसे अब कटान से पीड़ित होकर हम लोग जैसे अब टाइम पाएँगे तो इसकी उसकी मजदूरी कर कर के अपना पेट पालन करते हैं।
पेट पालन करते हैं।
जी।
तो ये बताइए, इसमें तो खतरा भी काफ़ी बना रहता होगा।
बहुत बहुत ज़्यादा खतरा बना रहता है। इसमें से हम लोगों को यही उम्मीद है कि कहीं भी सरकार जो चाहेगी तो हम लोगों को बचा सकती है। जैसे लड़के बच्चे को लिए बहुत ज़्यादा खतरा है।
अच्छा ये बताइए, सब झोपड़ियाँ जो बनी हुई हैं, यहाँ से दस ही कदम की दूरी पर ये घाघरा शुरू हो जाती है जो अभी बढ़कर आ गई है।
कम से कम ये
तो ये बताइए रात को कैसे क, मतलब आप लोग का रात कैसे आप लोग की कटती है?
जैसे रात में हम लोग हैं तो दो दो चार चार लोग जब बच्चे सोने लगते हैं तो हम लोग जागते रहते हैं।
जागते हैं।
कटने लगता है तो मड़ैया झोपड़ी हटाकर हल्का खटिया हटाकर फिर उस पर पहरा देते हैं।
अच्छा, कटता है तो फिर रात ही में और पीछे बढ़ जाते हैं।
जी, पीछे बढ़ा लेते हैं।
तो ये बताइए दहशत रहती है?
दहशत बहुत ज़्यादा है और बहुत ज़्यादा हम लोगों को परेशानी है।
तो ये ग्रामीण हैं, अलग-अलग लोग हैं, अलग-अलग बातें हैं। साफ तौर पर इनका कहना है रातों को ये जो खतरा है, जो कटान का, उसको लेकर जो दहशत है, ये लोग रात को सो नहीं पाते हैं। रात को जागते हैं कि ऐसा ना हो कि कटान में उनका घर बह जाए, नन्हे मुन्ने बच्चे जो सो रहे हैं उनके ऊपर मुसीबत आ जाए, आफत आ जाए। यहाँ पर एक बुजुर्ग और बैठे हुए हैं, वो भी परेशान बेहाल लग रहे हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। क्या नाम है दादा आपका?
बहादुर।
ये बताइए क्या परेशानी है आपके गांव में?
जी। परेशानी बहुत है। ये कटान पटान से बहुत परेशानी है। और खेत पार रहने के है। तो अब इका कहूँ तो मड़ैया कहूँ बनवा दे तो भला कहूँ स्वतंत्र रह जाए तो मजदूरी धरती तो लड़का सड़का खाए बनाए उससे परेशान है। ये मड़ैया जो कहूँ छुपा दियो।
अच्छा, आप लोग के जो खेत थे, खेत
हैं? अरे खेत साले जब नदी में पड़े हैं तो उससे का लेना देना भला मजदूरी करब तो वह वही खई है बने है।
अच्छा, नदी में जाने से पहले जब खेत नदी में नहीं गया था तो क्या आप लोगों ने फसल उसमें लगा रखी थी?
लगा ना अति परेशानी का बहुत है भाई इतनी ज़िंदगी है जी मेरे की।
बहुत परेशानी है।
हाँ। अति परेशानी का होना है भाई इतनी ज़िंदगी है कम से कम वो तो भाई दस बारह कटौआ हो गए।
तो ये ग्रामीण हैं, ये अपना दर्द बता रहे हैं नम आँखों से, और साफ तौर पर इनका कहना है जो इनके मकान हैं, इनके खेत हैं, वो पूरी तरीके से जलमग्न हो गए हैं। अब सोचने वाली बात होगी, जो किसान होते हैं, ग्रामीण होते हैं, उनकी जो आय होती है वो उनका खेत होता है, और जब वो खेत भी पूरी तरीके से पानी में चला जाए, उनके मकान पानी में चले जाएं, तो सोचिए किस तरह से वो अपनी ज़िंदगी को बिताते हैं। यहाँ पर एक बुजुर्ग और बैठे हुए हैं, आपका क्या नाम है?
मुनेश्वर।
ये बताइए, खेत कहाँ गया आपका?
हम्म। हैं?
खेत
हमारा नदी में है और ये धान लग रहा है बारह बीघा वह कट गया।
बारह बीघा धान भी कट गया।
हाँ खूब।
कितनी लागत लगी थी जो बारह बीघा आपने धान लगाया था? कुछ कर्जा पानी भी लिया था?
अरे बारह कर्जा पानी काहे नहीं लिया कर्जे पानी से नहीं गुजर होते। अच्छा वह में है लगाई तो डाई बैठोई सब उम्र तो कम से कम दो हज़ार रुपया तीन लाख।
हाँ, दो हजार तीन हजार लग गया, हाथ में कुछ नहीं लगा।
हाँ। कुछ नहीं कुछ नहीं जाते।
बहुत परेशानी होगी, अंदर से तकलीफ में, दुख में होंगे।
हाँ परेशानी का है। हाँ। और नदी में है सब परी है नदी में परी है बारह बीघा ऊँचे रहा होगा।
जब लगा रहे थे तब सोचा था कि ऐसा भी हो सकता है।
हाँ सोचा नहीं गा सोचा गा कि ठीक है गंगा जी बचा दिए हैं तो मैंने बच गई और गंगा जी नहीं बचाई तो मैं रोट लगी और मैं यहाँ गाँव लेके दिया। यहाँ बगल तो है थोड़े दिख रहे सब।
तो अब कैसे, क्या जरिया है, कैसे आप लोग खाते पीते हैं, कैसे रहते हैं?
कैसे मेहनत मजदूरी से लड़का कहूँ बाहर चले गए तो वहाँ से मजदूरी कर लाए। अच्छा अपना से गाँव में यहाँ कहूँ खावागा
कुछ लोग ऐसे भी हैं जो घर को छोड़कर इधर उधर चले गए हों।
हाँ इधर उधर जब चले गए तो उनके घर के हैं तो वो देखत भालत हैं इधर उधर हटावत।
तो एक सूचना यह भी मिल रही है कि यहाँ से दो तीन किलोमीटर दूरी पर एक रोड हुआ करती थी जो पूरी तरीके से घाघरा में समाहित हो गई है। उस रोड जो कट गई है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। ये बताइए, एक सूचना मिल रही है यहाँ से दूरी पर दो तीन किलोमीटर दूरी पर एक रोड हुआ करती थी, एक गांव को दूसरे गांव से जोड़ती थी।
हाँ। हाँ।
सूचना ये मिल रही है कि वो भी पूरी तरीके से कट गई,
हाँ हाँ पूरी कट गई पूरी कट गई वो जरा सा बची नहीं।
जरस नहीं बची।
हाँ हाँ यही यही थोड़ा पहचान बाद में बनी।
तो ये बताइए, क्या हर साल ये मुसीबत आती थी, अब की बार आई है?
नहीं इके दो साल पहले थी अब थोड़ा पर साल बचत रही इस समय फिर वही टहल है।
हम्म, फिर वही हाल।
हाँ।
तो ये बताइए, खेत पात
खेत पास सब नदी में है। हाँ पूरे नदी में है। एक बिस्वा ज़मीन यहाँ पर है नहीं।
तो कैसे रह रहे हैं आप लोग?
किसी की इस गाँव में किसी की नहीं।
किसी की नहीं। लगभग क्या आबादी होगी इस गांव की?
किसी इस इस गाँव की आबादी करीब सौ घर के लगभग में होगी। हाँ।
तो सारे किसान होंगे उसमें से।
हाँ सारे किसान सब इधर के हैं पश्चिम सब नदी में समाहित हैं।
तो जो किसान थे, आप भी किसान हैं, तो मुख्य स्रोत आय का क्या था?
हाँ।
कैसे आप लोग जिंदगी अपनी जीते थे? आय कहाँ से थे?
अब लड़के अब इस समय लड़के बाहर हैं वही कमाते हैं इसीलिए बैठे खाते हैं और कुछ नहीं यहाँ का है।
बाकी खेत भी जरिया था।
सब नदी में कट गई। हाँ कुछ नहीं है।
सूचना यह भी मिल रही है, कुछ लोग बता रहे हैं कि उसमें कर्जा पानी लेकर भी खेत को जोताई बुआई की गई थी।
हाँ हाँ कर्जा पानी लेके जोताई बोआई भाई वो कहाँ कहूँ मिला कुछ नहीं मिला सारी ज़मीनें चली गई।
तो ये ग्रामीण थे, इन्होंने अपना दुख बताया है। इनका खेत, मकान, घर, रास्ते सब इस घाघरा में प्रवाहित हो गए हैं, पूरी तरीके से जलमग्न हो गए हैं। अब कटान अपनी चरम सीमा पर है। इस कदर कटान यहाँ पर देखने को मिल रहा है। पचास लगभग घर ऐसे बताए जा रहे हैं जो कटान में पूरी तरीके से जलमग्न हो गए हैं। अब ये देखने वाली बात होगी प्रशासन इनकी क्या मदद करता है। शिवपुर ब्लॉक के लोनियनपुरवा से बिन्नू वाल्मीकि की local18 के लिए।